नमस्कार दोटों आपका बहुत बहुत श्वागत है आपके अपने चानल सक्सेश प्लेस में इस बीडियो में हम बात करेंगे किसी भी स्टॉक का आप खुझ से एनलाइसिस कैसे कर सकते हैं जैसे हम भी कुछ स्टॉक आपको रिकमेंट करते हैं तो आपको फिर खुझ से उस करना है या नहीं करना है पहला कंपनी के बिजनेस को जानना बहुत बहुत इंपोर्टेन जिस कंपनी के बिजनेस को आप नहीं जानते हैं तो फिर आपको उसमें इन्वेस्ट नहीं करना जाहिए दूसरी बात बिजनेस को जानने के बात आपको कंपनी का भैलेशन देखना है company का जो valuation है क्या वो अभी का जो share का price है वो बास्तम में affordable है या नहीं बास्तम में उतना होना चाहिए company का share का price company valuation के अनुसार या नहीं तो fundamental analysis में इस सारी चीज़ें आ जाते हैं फिर आता है कि किस price पे हम उस stock में invest करें किस price पे हम inter करें share price में entry के लिए या तो आप SIP mode का यूज कर सकते हैं कि हर गिरावट पर थोड़ा थोड़ा उसमें buy करते रहें तो आपको हो जाए कर यह उन लोग के लिए जो technical analysis नहीं जानते हैं अगर आप technical analysis को जानते हैं तो फिर आप जो है technical analysis का माध्यम से आसानी से exact रूप से इंट्रिक कर सकते हैं company के fundamental analysis के लिए आप टिकर टेप और askina.in का यूज कर सकते हैं दिखिए जैसे टिकर टेप आप आते हैं यहाँ पर आपको मिल जाता है search bar इसमें आपको किसी भी stock का नाम write करना है नाम write करके आप उसको search करेंगे वो stock इस तरह से यहाँ पर open हो जाएगा कुछ इस तरह का interface आपको open होगा यहाँ पर देखिए उस stock का नाम होगा जिस company का stock है betania industry तो यहाँ betania industry हो गया और इसके just नीचे यहाँ पर आप देखिए यह code है NST का तो यहाँ पर यह code डालेंगे तो भी stock आ जाएगा यहाँ पूरा company का नाम लिखते हैं तो भी यह share price आपको आ जाएगा मतलब यह share आज कितना आप यह down था तो वन डूपेज 10 पैसा आज यह down था और इसको हम कहां से देखते हैं यह देख सकते हैं यह आईडो लाइन नीचे बना हुआ है इस तरह का आईडो बना हुआ है नीचे है जब यह आप होगा इस तरह का आपका आईडो होगा ऊपर की तो यह आईडो नीचे की ओर है मतलब आज यह down था वन डूपेज 10 पैसा इसके जश्ट पगल में यह आपको जो ब्रैकेट है इसमें मिल जाता है कि कितना परसेंटेज यह up यह down था तो यह आप देखें निगेटिव लगा हुआ है निगेटिव मतलब down था 0.03% तो यहाँ आप आईडो से भी देख सकते है डाउन था यहाँ पर निगेटिव साइन लगा हुआ है मतलब यह आज डाउन था यहाँ पर पॉजिटिव रहेगा मतलब यह शेयर प्रैस आज इतना परसेंट से अब था या इतना रूपीज से अब था यह सबसे पहला basic information हो गया इससे आ यह यहाँ पर यह पर यह ऊपर यह पर नहीं है फिर यहां देखते हैं डाउन आए फिर यह अउपर गया और फिर देखते हैं लगातार गया तो कुछ इस तरह का अज का price ट्रेंग रहा betania industries का तो आप यहां पर चार्ट से इंटर डे में buy sale कर सकते हैं लेकिन कभी भी मैं इंटर डे recommend नहीं करता हूँ आप जो है long term के लिए invest किजिए short term के लिए किजिए उसके बाद यहाँ पर आप intrinsic value देख सकते हैं कि stock का intrinsic value क्या आते है यहाँ देखे current price का रहा is more than the intrinsic value जो current price है stock का इसका intrinsic value होना चाहिए जो actual value होना चाहिए उससे अधिक है उसके बाद return versus FB rates यहाँ कर रहा है stock has been generating better return on equity than FB मतलब equity पर जो stock return generated कर रहा वो FB से better है उसके बाद dividend return कर रहा stock doesn't offer attractive dividend return जो stock है वो attractive dividend return जो है वो offer नहीं कर रहा है मतलब इसका जो dividend का return है वो attractive नहीं है अब यहाँ पर देखिए अगला जो point है entry point कर रहा है good time to consider stock अभी intrinsic value से उपर है लेकिन फिर भी कह रहा है यहाँ पर कि यह अभी बहुत अच्छा समय है का आप stock में इंटर कर जाए stock is not in overbought zone मतलब intrinsic value से stock थोड़ा सा ज़्यादा price है लेकिन overbought zone में नहीं है मतलब बहुत ही actual price है जहाँ आप Britannia industry में अभी आप invest कर सकते है आप देखिए यहाँ पर no red flag मतलब कोई भी इसमें red flag नहीं है का आप इसमें invest नहीं कर सकते है मतलब कोई भी अभी दिकत नहीं है stock ना तो ASM list में है ना तो GSM list में है not a lot of promoters holding ना तो promoters का holding place है ना तो ASM list में है ना तो GSM list में है आप ASM list क्या है GSM list क्या है उसको आगे जानेंगे उसके बाद यहाँ पर आप chart देख सकते हैं जो आज का ये trend आपने देख लिया 1 week का return देखना साथे है ये 1 week में stock कितना return दिया है 1.13% फिर यहाँ पर 1 week का low price कितना था वो देख से है 3.385 और 1 week का high price कितना था 3.458 फिर वहाँ पर 1 month आपको कर सकते हैं 1 month का chart देखिए negative return दिया है minus 0.04% और low price ये 1 month का 3.371 रूपेज 40 पासा और 1 month का जो high था 3.555 रूपेज और फिर 1 year का आप चार्ट देख सकते हैं 1 year में जो return दिया stock 0.35% और 1 year का low है 3.305 रूपेज 75 पासा और 1 year का जो high है 4.10 रूपेज फिर आप 5 year का chart देख सकते हैं उसी तरह सा आप फिर maximum year का chart देख सकते हैं maximum year में आप देख सकते हैं यहां से आपको chart 2.305 से देखने मिल जाता जब यह stock मात्र 50 रूपेज के असपास आया था वहां से यहां तक का chart और 2.305 से अभी तक का return यहां देखने मिल जाता 3.800% का पिर आप जैसे नीचे आएंगे तो यहां पर आपको कंपनी के बारे में मिल जाएगा देखने के लिए यहां पर कंपनी जो है किस सेक्टर का है FMCG food consumer established और यह कंपनी मिट कैप है large cap है small cap है micro cap है वह यहां देखने मिल जाएगा यह एक large cap company है with a market capitalization of 83,000 crore और stock का जो rank है वो कितना है 56 इसका stock का large cap में आप देखें lower risk stock is 1.19% as volatile as nifty nifty जितना volatile है मतलब nifty जितना ऊपर या नीचे जाता है उससे यह 1.19% volatile है मतलब उसके बाद आगे आता है की matrix यहां पर देखें आपको P ratio में जाए इस टॉक का P कितना है तो 44.56 जब कि सेक्टर का P कितना है 34.52 ठीक है थोड़ा सा महगे P पर मिल रहा है जो कि आपको यहां पर भी देखने में जाता है intrinsic value से छोड़ थोड़ा सा ज्यादा है stock का value अब यहां price to book value एक रुपया book value के लिए investor कितना रुपया पे करने जा रहा है और यहां पर P में होता है एक रुपया के अर्णि के लिए कितना रुपया हम पे करने हैं मतलब एक वन येर में company जो एक रुपया अर्ण करती है उसके लिए investor कितना रुपया देने के लिए तैयार है तो यहां प्राइस तो बुक वैल्यू भी हाईयर है आप कंपनी के डेट की बात करें तो टूटल डेट है कंपनी के उपर 1537 क्रोड का टूटल जो एक्विटी है कंपनी के पास 438 क्रोड का और यहां पर डेट टू एक्विटी रहस्यों देखेंगा तो काफी कम है जो डेट बहुत कम है लगवग 0.3 के पास है जो की काफी कम है तो लगवग नियलेजबूल डेट है कंपनी के उपर एक तरह से आप इसे डेट-free कंपनी मान सकते है क्योंकि कंपनी काफी बड़ी है एक लार्जियप कंपनी है और उसके उपर काफी कंपनी है आप फोरकास्ट और रे आर्रियंग का जो ग्रोथ दीखा रहा है वो दीखा रहा है 0.80% और रेपेन्यूमेद ग्रोथ दीखा रहा रहा है 9% से बहादा का मतब इतना Renhu में ग्रोथ हो सकता है ओर एक साल में और फ्राइस में ग्रूथ हो सकता है यहांँ से और नीचे जब आते हैं आप इस company के जो different different brands है उसके बारे में दे सकते हैं company का different different brand में कौन-कौन से है good day है काफी बहतरीन brand है इस company का उसके बाद यहाँ पर newtry choice, marigold, tiger और भी अगर आप देखना चाहते हैं इसके यहाँ पर see more brand को आप click करेंगे इस company के बहुत सारे brand आपको मिल जाएंगे तो यहाँ से company के business को आपको देखना है company का जो यह product है क्या यह product market में एक mode create करता है मतलब एक monopoly create करता है अगर आप biscuit खरीने जाते हैं आप on biscuit के मामले में good day को prefer करते हैं समझ जाएए इस company का monopoly है इस sector में अपने जो पीड है अपने sector के अलग company है उससे यह company ज्यादा बहतर है product मामले में इसका share भी ज्यादा बहतर होगा आप देखे मैरी गोल्ड है टैगर है क्या आप इसको दूसरे biscuit के मामले में ज्यादा prefer करते हैं आप बिर्टेनिया biscuit भी है क्या इसको आप ज्यादा prefer करते हैं तो समझे इस company का monopoly है मतलब अन्य इस sector की उससे यह ज्यादा मतलब value रखता है market में तो आपको return भी ज्यादा देगा अब उसके बाद नीचे आता है जो important चीज़े है financial trend कंपनी के financial trend को समझना मतलब financial health को समझना बहुत ही ज़रूरी है अब देखें यहाँ पर revenue है 10,000 क्रोर का revenue था 11,000 क्रोर का यहाँ पर 5 क्रोर का revenue हो गया तो जो revenue है वो लगातार बढ़ रहा है और revenue किसमें 1000 क्रोर में यहाँ आप देख सकते हैं तो इतना revenue तेजी से increase हो रहा है एक blue chip कंपनी का आप देखें यहाँ पर प्रोफिट 1,000 क्रोर का था बन करकर के हो गया 1.16,000 क्रोर का तो यहाँ पर जो profit है वो भी increase हो रहा है फिर 2020 में increase हो करके हो गया 1.40% का profit फिर increase हो करके यह profit हो गया 1.86% का तो लगातार जो है यहाँ पर increase हो रहा है revenue और लगातार increase हो रहा है profit इस तरह से आपने कंपनी के financial performance को जो देखा तो काफी बहतरीन है कंपनी के business को देखा कंपनी का जो business है क्या वो monopoly क्रेट कर है तो यह तो आपको खुद से पता करना पड़ेगा company का business जो है monopoly करता है या नहीं क्या आप उस company के product को खुद prefer करते हैं दूसरे कंपनियां से तो वो business का समझने हो गया आप business को समझ लिए financial health को समझ लिए अब यहाँ पर देखिए थोड़ा सा यहाँ पर promoters के holding है promoters का holding काफी कुछ अच्छा करने बाला है और सेर यहां से आगे boom होने बाला है अगर promoters stake घटा रहा है मतलब वह खुद company में जो है confident नहीं है खुद company के growth को लेकर के positive नहीं है तो यह सब बातों को आपको ध्यान रखना है तो यहां तो यह six month में promoters जो almost constant रहा है stake कोई भी holding लफक प placed नहीं है अगर यह जो promoters होते हैं यह एक तरह से जो आप जहाज होते हैं उसके captain है अगर आपका captain ही खराब हो गया मतलब captain ही सही नहीं है तो जहाज को do सकता है मतलब जहाज का direction भटक सकता है तो यह सारी चीनिये याद रखना है फिर mutual fund देखिए mutual fund का जो stake है वो भी constant है मतलब mutual fund का holding अगर बर रहा है मतलब जो recent time है उसमें price उपर जाने बला है अगर mutual fund का holding जो बड़े-बड़े future को लेकर के positive नहीं है जो बड़े-बड़े instruction है अगर यहां बड़े-बड़े instruction positive नहीं है इसका मतलब यह नहीं कि company से price उपर नहीं जा सकता है उसके बापजूद भी जा सकता है कुछ भी हो सकता है वो company के आने वाला समय तैक करेगा कि company किस direction में जाएगी अब देखिए यह यहां पर नीचे आ जाता है price forecast revenue forecast तो आपने तेक लिया आप यहां price forecast यहां का रहा है जो expected return है वो कितना है 14.84% का current price से यहां से 15% यहां से ऊपर जा सकता है यह stock लेकिन यह जो 15% है वो पिछले 3 साल का जो इसका CAGR है compound involved growth rate है 24.12% का उससे कम है मतलब यहां पर जो पिछले साल का जो average return है उससे कम देगा return आने वाले एक साल में यह stock फिर यहां पर देखने है कि maximum कहा तक यह stock जा सकता है तो 4.603 रूपीज तक और जो lower range इसका है जहां तक यह stock आ सकता है forecast के नुचर 3.273 रूपीज तक और medium यह 3.900 तक जा सकता है यहां पर यह 15% यह average return जो calculate किया और maximum return return यहां से आपको 34% के आसपास मिल सकता है तो यह latest का rating है कि maximum return आपको इतना मिल सकता है average return 15% तक मिल सकता है फिर यहां पर जो maximum revenue growth rate है उसका forecast देख सकते हैं maximum जो high percentage होगा revenue growth का वो कितना होगा medium में 9.3% का है जबकि high में 18% तक revenue में growth हो सकता है जबकि इसका CAGR मतरब पिछले 3 साल का जो company annual growth rate है CAGR है revenue का वो 10% है जबकि इस बार का जो average लगाया जा रहा है 9% का maximum 18% तक जा सकता है और जो low हो सकता है मतरब revenue growth का वो 0.96% मतरब 1% हो सकता है growth फिर earning forecast में यहां देख सकते हैं कि earning growth जो average रूप है वो 0.8% तक average रूप से growth हो सकता है earning per share में जबकि maximum जो earning per share में growth हो सकता है या earning के है earning में जो growth हो सकता है वो है 13% का और जो lower growth होगा वो negative में 30% का जबकि पिछले 3 साल का जो CAGR है earning growth का compound annual growth rate है earning growth का वो है 22.78% का तो काफी कम यहां पर earning growth दिखा रहा है अगर maximum growth की बात का वो भी 13 है जो कि पिछले 3 साल के CAGR जो है earning growth का उससे काफी कम है तो निसीत हैं यहां से stock में कोई बढ़ा जो आपको momentum देखने नहीं मिल सकता है ऐसे भी इस stock पे pandemic का भी कुछ खास असर नहीं पड़ा है क्योंकि यह हमारे essential item में आता है तो यह भी रही कर सकते हैं कि इस पे pandemic का असर पड़ा है इसलिए ऐसा होगा तो यह हमारे essential item में आता ह है तो इसलिए यहां से कुछ खास आपको एक साल में आपको खास ऊपर जाने का potential इस stock में नहीं दिखा रहा है उसका वाजात है financial पर अता आप financial पर कपनी के income, balance sheet, cash flow इन सब जिनों को देख सकते हैं आप यहां पार यह देख सकते हैं कि जो industry का revenue growth है वो कितना रहा है 5.7% होता है अगर FMCG का 100 product market में बिक रहा है biscuit का तो उसमें से 22% product बिक रहा है मतब जो people है अगर वो product buy कर रहे हैं तो उसमें से जो इसका product है वो कितना sale हो रहा है 22% पहले हो रहा था अब यह 22% से बढ़के के रहा हो गया 24% तो यह बहुत ही अच्छा jump है 2% का market share में jump होना एक बह की यह high competitive sector है इस sector में आपको कई बड़े बड़े नाम मिल जाएंगे ऐसे competitive sector में यह 2% का market share में increase दिखा रहा है तो जो की काफी positive sign है उसके बाद net income की बात करें तो net income देख सकते हैं grow हुआ है 15% से जबकि industry का average मतलब यहां पर net income grow हुआ है मातर 2% से industry के comparison में काफी solid company है हर मामल इन के इनकी जो रहा है और यहां पर कपनी का revenue देख सकते हैं company का revenue लगातार इनकीज हुआ है 13,000 क्रोड, 11,000 क्रोड, 11,000 क्रोड, 10,000 क्रोड यहां देख से लगातार इनकीज हुआ है वह अन्निक पर से देखेगा 41, 48, 58, 77 और भी काफी तेजी से जम्प हुआ है net income देखे ह काफी जवर्दस तरीके से इनकीज हुआ है तो काफी बहतरीन है आप यहां पर नीचे annual report भी कापनी पर सबते हैं company के management के बारे में जानना हो company के feature planning के बारे में जानना हो तो company annual report का पढ़िए company के जो conference call होते है उसको सुनिए बहुत सारी YouTube चैनल है जिस पर आपको company के conference call मिन जानने के लिए जो यहां पर date to equity ratio है वो काफी कम है date to equity जो ratio है वो 0.1 है यहां पर percentage में इसको 100 से divide कर दिए 0.1% काफी कम होगे date to equity ratio मतलब जो equity है उसका math 11% date है जबकि industry के और जो company है उसका average रूप से 53% जो equity का date है उसके पास तो काफी कम है अगर यह मतलब 20% हो 10% हो समझे काफी कम है 100% तक चलता है 100% उपर हो तब यहां तो math 11% है अब एक है current ratio क्या होता है जो current assert है but current liabilities current assert but current liabilities तो यहां पर assert क्या होना चाहिए ज यह ratio जो होना चाहिए 100% से कम नहीं होना चाहिए और डेट ट्विकल यह 100% से ज्यादा नहीं होना चाहिए दोनों एक दूसरे के opposite है तो यह देखे 165% है जो की better है और यह बहुत ज्यादा भी नहीं होना चाहिए 300% से ज्यादा हो गया तो समझे कमपनी जो अपने current assert को अच तो यह देखें इंडस्टी से ज्यादा बेटर है इंडस्टी 143% है इसका 165% है जो की काफी better है और यहां पर total current assert देख भी सकते हैं कमपनी के पास current assert कितना है current liabilities कितना है दोनों को डिभाइड कर देजिए आपको current जो ratio है वो आ जाएगा यहां पर cash flow देखते है cash flow क्या होत cash flow अगर positive है तो समझे एक company का health अच्छा है मतलब company को cash आ रहा है cash आ रहा है company के पास तो company का health अच्छा है अगर company से cash लगातार outflow हो रहा है मतलब company का financial health जो है वो काफी खराब है तो यह देखें साड़े parameters आपको यहां पर सीखने मिल जाएंगे बाद में हम technical chart भी बताएंगे technical chart भी मेरा काफी solid है जिससे हम company को किस price पर buy करेंगे हो वो देखने मिल जाएगा अगर के financial आपने समझ लिया आप peer comparison भी देख सकते हैं कि company का यहां पर Pee मतलब company जो है अपने अलग-अलग जो industry के company है उससे सस्ते Pee पर मिल रहा है या महगे पर देके बिटेनिया मात्र आध इसे भी काफी सस्ते price पर मिल रहा है कितना सस्ते price मिल रहा है अब देखिए book value यह भी काफी आपको पीछे बताया थे काफी सस्ते book value एक रुप्य एक book value जो price पे कर हैं काफी हम सस्ते पे कर है 18 रुपीज और यहाँ पा देखे लिए यह 20 है तो वह 18 है यह इस यह इसका पाइंट परसेंट का डिवन पाइंट थरी का है तो अभी बिटेनिया इंडिस्टी बेटर है यह 0.93 परसेंट है देखिए हर मतलब पारामेंटर से बिटेनिया इंडिस्टी काफी जबर्दस्त स्टॉक है इसको बाद यहाँ पर जो भी forecast है उसको भी देखते है 56% जो एनलिस्ट है वो बाय रिकमेंडेशन देते हैं निसले में मात 45% बाय रिकमेंडेशन जबकि इसमें 100% देखिए है इसमें 100% तो लेकिन फिर भी यह चाफी जबर्दस्त है आपने देखा काफी सस्ते पी पर हमें यह स्टॉक मिल रहा है तो भैलेसन काफी सस्ता है इस यहां पर देख लेजिए जो पर्मोटर का होलिंग है 50% है तो 50% हो 50% ज्यादा हुद काफी बेटर रहता है और इसमें पर्मोटर का अच्छा खाच सा है फिर यहां मुचल फंड का होलिंग देजिए 4.84% है काफी बेहतरी नहीं है यहां डोमेस्टिक इंस्टूशनल इंवेस्टर उसका जो है 6.3% है और एफाइज का जो फोरें इंस्टूशनल इंवेस्टर है उसका 17.96% है और डिटेल का 20% तो इसमें सब का क्या रोल है हमने पहले ही डिस्कस कर चुका है पर मोटरोश कैपटन होता है जो जहाज को सकता है जहाज को सही डायक्शन में ले सकता है और आगे क्या होता है कि एडिसेंट टाइम में कंपनी का सेर प्राइस जो ऊपर जाएगा या लीचे आप इन सब चीजों से मतलब जो इंस्टूशनल इंवेस्टर है से पाइड लिचार जोविछएंट में उसको देख सकते हैं पर इंक्रिण करसी में कङे संद्स किया है और यहां पर देखेंगे 1.8% का है जो की काफी बेहते हैं जो पिछे भी आपने देखा मतलब इसमें अगर 1000 रूपीज आप लगाते हैं तो अठाड़े रूपीया आपको डिविनिट के रूप में हर साल मिलेगा फिर यहां पर कार्पोरेट एक्षन को देखेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें चार्ट पे थो समझे उसका technical चाठ काफी वीग है तो यहां देख सकते हैं यहां से हम चला यहां पर जो इसwald कम्पनी लगा था पिर यहाँ पर हाई बनाया और यहाँ जाए फिर से गिरावट होती है यहांपर यह गिरा फिर उपर गया लेकिन इस फाय को पड़िया जब तक हाई को ब्रेक पर देखे इस यहां पर जो लो है लगवक बरावर ही बना पैंडमिक था तो उसके कारण थोड़ा सा ज़्यादा यह स्टॉप में गिरावट हुआ लेकिन यहां पर सस्टेन नहीं किया तो इस लोग को उतना हम भैल नहीं देंगे लेकिन कपनी अपने लोग को एक तरह से ब् बांस बेख करता है अब समझ लिए यहां से स्टॉप बांस बेख करता है तो आपको यहां पर जवर्दस्त मुहमेंटम उपर के और देखने मिलेगा तो यह अभी बेस्ट टाइम है क्योंकि यहां पर आप देख सते हैं कई बार यह स्टॉप इस प्राइस पर मतलब इस ट् 3,200 यह आप इसका सपोर्ट लेवल होगा तो यहां से ज्यादा ज्यादा 200 रुपीज नीचे आ सकता है लेकिन अपसाइड पोटेंसल काफी ज्यादा है तो ऊपर जो यह स्टॉप 4,300 तक 4,500 तक आसानी तक जा सकता है तो यह था टेकनिकल चार्ट पे टेकनिकल चार्ट पे यहां पर हम जूम करते हैं तो यहां पर पीछे से आपको 10 यहां पर लिए थे आप और पीछे का चार्ट देखना है यहां पर गया था पर यहां लो बनाया फिर यहां लो बनाया फिर यहां लो बनाया देखिए यह पीछे के लोगो ब्रेक किया नहीं किया से लो बनाया फि क्योंकि यह पीछे के high को break, जब तक नहीं करेगा, उसको हम high नहींreten बोलेंगे, यह दुना same नहीं low था, अब ठीए फिर यहाँ पर आता है company, यहाँ पर low बनाता है, फिर यहाँ पर high बनाता है, और ठीए फिर यह high, अब देखे यहां पर इसको high नहीं लेगी, यहां पर हमने थोड़ा सा mistake किया था, इसको high नहीं किया, जब तक break नहीं करता है, तो नया high हो गया, अब यहां पर low बनाइए है, इस low से काफ़ी उपर है, तो हमेशा यह higher low बना रहा है, तो price यहां देखे लगातार uptrend में है, भी आता है तो बस इसके जश्ट थोड़ा सा नीचे आता है तो आप इसके जश्ट थोड़ा सा नीचे भी आए तो invest करते रही है बस SIP मोड में जैसे जैसे company stock नीचे आता है तो आप उसमें SIP करते रही है उपर जाएगा तो ऊपर SIP केजिए तो काफी solid stock है उमिद करते हैं ये stock भी आपको पसंद आया होगा मतलब ये stock को कब buy करना है तो अभी buy करने का बहुत अच्छा समय है साथी साथ आप खुद से कैसे analysis कर सकते हैं और stock market का जो ये basic जानकारी है वो अच्छा लगा होगा वीडियो को like और share करके मुझे motivate जरूर किजेगा ताकि इसी तरह के educational वीडियो आपके लाता रहे और चैब आप आली बार है सस्क्राइब कर लेजिए